हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Shiv tech smart में। जैसा कि आपको पता है कि HP का FR2006TU laptop 2021 का one of the best performing i3 laptop था और मैंने इससे काफ़ी सारे लैपटॉप से कंपैरिजन भी किया है और आज मैं इसे कंपेयर करने जा रहा हूं Asus के K15 OLED laptop से हैं। दोनों ही लैपटॉप्स का बजट सेम है और देखते हैं क्या Asus one of the best performing laptop है। डिटेल कंपेरिजन करने जा रहा हूँ और वीडियो के लास्ट में मैं अपना पर्सनल ओपिनियन भी आप लोगों से शेयर करूंगा और आप लोगों के लिए काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो रहने वाला है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं।
Audio Jungle.
सबसे पहले दोनों ही लैपटॉप्स के बेसिक कॉन्फ़िगरेशन की बात करूं तो Intel Core i3 11 generation 1115G4 processor दिया हुआ है, क्लॉक स्पीड 3.0 गीगाहर्ट्ज़ और इंटेल टर्बो बूस्ट टेक्नोलॉजी से 4.1 गीगाहर्ट्ज़ तक यूज कर सकते हो। 2 कोर 4 थ्रेड दिए हुए हैं और 6 MB की कैश मेमोरी मिलती है। दोनों ही लैपटॉप्स में आपको सेम CPU दिया हुआ है। नेक्स्ट बढ़ता हूं मेमोरी की तरफ, तो Asus में आपको 8 GB की DDR4 3200 megahertz की रैम दी हुई है और आप इसमें एक्सटेंड कर पाओगे 12 GB तक, क्योंकि आपको इसमें 4 GB on board RAM देखने को मिलती है। वहीं HP के अंदर आपको 8 GB की 3200 मेगाहर्ट्ज़ की रैम दी हुई है और आप उसे एक्सटेंड कर पाओगे 16 GB तक है। स्टोरेज ऑप्शंस की बात करूं तो Asus में आपको 256 GB की PCI NVMe SSD दी हुई है और साथ ही में आपको HDD slot भी मिलता है, तो आप इसमें 2 TB तक SATA HDD install कर सकते हो। वहीं HP में आपको 512 GB की PCI NVMe SSD दी हुई है और अगर आपको स्टोरेज को अपग्रेड करना है तो 512 GB को रिमूव करके आप इसमें 1 TB 2 TB तक एक्सटेंड कर सकते हो। इसी के साथ इनके कनेक्टिविटी की बात करूं तो Asus के अंदर आपको लेटेस्ट वाईफाई 6 और ब्लूटूथ 5.0 मिलता है। वहीं HP में आपको वाईफाई 5 और ब्लूटूथ 5 का सपोर्ट मिलता है, तो कनेक्टिविटी Asus में काफ़ी बेटर मिलने वाली है। और इसी के साथ इनके फिजिकल ओवरव्यू की बात करूं तो दोनों ही लैपटॉप्स में आपको मेटल बॉडी नहीं मिलेगी, प्लास्टिक बिल्ड ही यूज की गई है। कलर ऑप्शंस की मैं बात करूं तो HP में आपको नेचुरल सिल्वर कलर दिया हुआ है और Asus के अंदर आपको 2 कलर्स अवेलेबल है। जो वेरिएंट आपको स्क्रीन में दिख रहा है वो है ट्रांसपेरेंट सिल्वर कलर है। दोनों ही लैपटॉप्स की अगर मैं कीबोर्ड की बात करूं तो HP के अंदर आपको बैकलिट कीबोर्ड नहीं मिलेगा, Asus के अंदर आपको बैकलिट कीबोर्ड दिया हुआ है, तो आप नाइट में भी अच्छे से वर्क कर सकते हो। इसी के साथ अगर मैं इनके सिक्योरिटी फीचर्स की बात करूं तो फिंगरप्रिंट सेंसर दिया हुआ है Asus के अंदर और HP के अंदर आपको फिंगरप्रिंट सेंसर भी नहीं मिलता है, तो काफी बड़ा ड्रॉबैक यहां मेरे को देखने को मिल रहा है। दोनों ही लैपटॉप्स में आपको Windows 10 home single language 64 bit में प्री इंस्टॉल लाइफ टाइम के लिए मिल जाती है और इसी के साथ आपको Microsoft Office Home and Student 2019 दोनों ही लैपटॉप्स में अवेलेबल है। दोनों ही लैपटॉप्स के बैटरी बैकअप की बात करूं तो 4 से 5 घंटे का बैटरी बैकअप आपको मिल जाएगा। बाकी आपके यूजेज पे आप लैपटॉप को कैसे यूज करते हो। इनके मैं वेट की मैं बात करूं तो 1.7 kg का वेट दिया हुआ है। दोनों ही लैपटॉप्स में आपको सिमिलर देखने को मिलेगा। तो ये तो था इनका बेसिक कॉन्फ़िगरेशन और फिजिकल ओवरव्यू। इसी के साथ मैं इनकी फाइनली डिस्प्ले और ऑडियो की क्वालिटी भी आपको टेस्ट करा देता हूं। तो Asus में मिलती है 15.6 इंच की full HD OLED glossy display, जिसकी ब्राइटनेस 400 नीट्स है और DCI P3 colour gamut आपको 100% दिया हुआ है। वहीं अगर मैं HP की बात करूं तो 15.6 इंच की फुल HD IPS anti glare coating के साथ डिस्प्ले आती है, जिसकी ब्राइटनेस 400 नीट्स है और कलर गेमट आपको 45% NTA से मिलता है। और फ्रेंड्स आपके सामने डिस्प्ले क्वालिटी आ रही है, मेरे को तो लग ही नहीं रहा है HP की डिस्प्ले क्वालिटी कुछ आ भी रही है। तो इसी के साथ मैं आपको ऑडियो की क्वालिटी भी टेस्ट करा देता हूँ, कैसी क्वालिटी अपने को मिलती है। तो HP के भी ऑडियो की क्वालिटी टेस्ट कर लेते हैं। तो मैंने अभी आपको ऑडियो की क्वालिटी टेस्ट कराई। HP के अंदर ऑडियो की क्वालिटी लाउड से सुनने को मिल रही है, लेकिन अगर ऑडियो की क्वालिटी की बात करें तो Asus के अंदर मेरे को ज़्यादा अच्छी लगी, क्योंकि इसमें हरमन कार्डन की तरफ से ऑडियो प्रोवाइड करवाया है। तो फ्रेंड्स काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ इन दोनों लैपटॉप्स की बूटिंग स्पीड को लेकर, क्योंकि HP का FR2006TU laptop अभी तक किसी भी लैपटॉप से बीट नहीं हुआ है और आज देखते हैं Asus के K15 OLED laptop इसे बीट कर पाता है या नहीं। तो बिना टाइम वेस्ट किए जल्दी से इनकी बूटिंग स्पीड टेस्ट करते हैं। तो दोनों के पावर बटन को करता हूं मैं ऑन, 1 2 3। तो फ्रेंड्स ये मैं क्या देख रहा हूं, Asus का लैपटॉप HP को बीट नहीं कर पाया और ये क्या कमाल है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। एक बार और बूटिंग स्पीड टेस्ट करता हूँ, फिर से पावर बटन को ऑन करने जा रहा हूँ, क्योंकि यार बिलीव नहीं हो रहा है, इतनी अच्छी परफॉर्मेंस Asus provide करवा रहा है, फिर क्या दिक्कत आ रही है। 1 2 3। और फ्रेंड्स ये बात क्लियर हो गई है, HP के FR2006TU laptop को अभी तक कोई भी बीट नहीं कर पाया है, यहाँ विनर HP हो रहा है। तो फ्रेंड्स मैंने दोनों ही लैपटॉप्स का भी कंपैरिजन किया और Asus वाले लैपटॉप में मैंने GTA 5 game play किया फुल HD resolution पे और 60 FPS की फ्रेम रेट देखने को मिली। वहीं HP में मैंने गेम प्ले किया GTA 5 HD resolution पे 50 FPS की फ्रेम रेट मेरे को देखने को मिली। तो परफॉर्मेंस Asus की काफ़ी बेटर मिलने वाली है। इसी के साथ मैंने इसमें वीडियो रेंडरिंग करके देखा दोनों ही लैपटॉप्स में और 2 मिनट्स की वीडियो फुटेज थी। तो Asus में जो टाइम लगा है वो 2 मिनट 15 सेकंड के आसपास लगा है, HP में 2 मिनट 45 सेकंड के आसपास वीडियो रेंडरिंग में टाइम लगा। तो यहाँ भी परफॉर्मेंस Asus की ही बेटर मिल रही है। तो फ्रेंड्स एक मेरा क्वेश्चन है यार, बिलीव नहीं हो रहा है, जब मैंने दोनों ही लैपटॉप्स की बूटिंग स्पीड टेस्ट कराई तो वहाँ यार HP पहले बूट हो रहा है, ये मेरे को आज तक बिलीव नहीं हो रहा है। इस लैपटॉप को अभी तक कोई भी लैपटॉप बीट नहीं कर पाया है बूटिंग स्पीड में। अगर आपको पता है तो मुझे कमेंट्स बॉक्स में जरूर कमेंट्स करके बताना। तो फ्रेंड्स दोनों ही लैपटॉप्स की अगर मैं प्राइसिंग की बात करूं तो 47,000 के आसपास ऑनलाइन पे लिस्टेड है और आपको तो पता ही है ऑफर सेल में जब भी आप इन्हें परचेज करोगे तो आपको 2,000 के आसपास कैशबैक मिल जाएगा।
और वीडियो के लास्ट में मेरा पर्सनल ओपिनियन की बात करूं तो आप Asus के लिए जा सकते हो बिना किसी डाउट के, क्योंकि performance, display, connectivity, security features और हाइब्रिड स्टोरेज भी अवेलेबल कर सकते हो। तो यार अगर आप लोगों का बजट 47,000 के आसपास है तो बिना किसी डाउट के आप Asus का लैपटॉप परचेज कर लेना। वहीं अगर मैं HP के लैपटॉप की बात करूं तो 2021 का one of the best performing laptop रहा है सितंबर तक है, और अभी अक्टूबर के अंदर Asus launch हो गया है और देखते हैं Asus को बीट कौन कर पाता है। बस फिलहाल वीडियो में इतना ही। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा। और इन दोनों ही लैपटॉप्स के रिगार्डिंग अगर आपका कोई भी डाउट, कोई भी क्वेश्चन है तो मुझे कमेंट्स बॉक्स में जरूर कमेंट्स करके बताना। मैं मिलता हूं आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.